जी सर आज के मीटिंग का बार में जान करें करें दिजे जी सामने लोगसवाग का इलेक्शन है उसको लेके हम लोग यहाँ पर जाएगा तू अंचल को लेके आज हम लोग बैठे थे एक प्रिपरिटरी मीटिंग था अंचल का जो important leadership है उसको लेके हम लोग आज बैठे और आगे हम लोग का जो रन नीती है उसको हम लोगों ने उसके बारे में बातचित किया और जैसे कि आप लोग जानते हैं अभी तक Congress का उमिद बार कौन है अभी तक कुछ final नहीं हुआ है अभी तक announce नहीं हुआ है जब तक announce हो जाएगा तब तक के लिए हम लोग यहां preparatory meeting हर जगा में कर रहे हैं और जो भी candidate होगा उसके लिए हम लोग जी जान से लड़के हम उसको जिताएंगे और यहां पे BGP और टिनो मूल को एक इंज जबिन भी हम लोग नहीं छोड़ेंगे उसके बारे में हम लोगों ने आज रनने दी तयार किया है जी election डिकलियर हो चुका है टीमसी के तरब से भासपा के तरब से उमिदवार भी डिकलियर हो चुका है कॉंग्रेस के तरब से कब होगा देखिए अभी तक बाची चल रहा है आप जैसे के जानते हैं कॉंग्रेस का अभी तक पूरे देश में सिर्फ दो लिस्ट निकला है अभी तक और थर्ड लिस्ट अभी तक निकलना बाकी है तो वोईस बेंगल में एक भी कंडिडेस डिकलेर नहीं हुआ अभी तक बाची चल रहा है आज भी आईसेज में में मीटिंग है तो दो एक दिन में क्लियर हो जाएगा बाकी जो पार्टिया है जिनका उमिद्वास भूसित हो चुका है वह कैंपेनिंग करना इलेक्शन कैंपेनिंग में उतर चुके हैं प्रचार प्रचार में उतर चुके हैं अभी तक आप लोग वह नहीं कर पा रहे हैं तो कितना फर्क पड़ेगा देखें लोगस्वा का इलेक्शन एक अलग एस्पेक्ट में होता है यहां पर एजेंडा के उपर वोट आता है यह लोकल वड़ी इलेक्शन नहीं है को कंडि का इजेंडा साफ है आप लोग जानते हैं राहूल गांदी पूरे देश का दोरा कर रहा है नए यात्रा निकाले है और इतना रेस्पोंस मिल रहा है राहूल जी को तो उसका एफेक्ट आगामी लोकस्वा निर्वाचन में ज़रूर परेगा और खास करके डूर्स में आप जानते हैं कि नेपाली और आदीबसी वोटर्स जादा है और आदीबसी लोगों के लिए अगर कोई अगर लड़ाई कर रहा है पूरे देश में तो है राहूल गांधी और कॉंग्रेस पार्टी और नेपाली गोर्खा जन जात्री जो है वो गोर्खा जन जात्री के लिए अभी तक बीजेपी पहार से इतना वोट लिया है, दो MP हो गया है, अभी तीन बार होने वाला है, तो ये दस सालों में बीजेपी पहार के लिए कुछ नहीं किया, नेपाली और गोर्खा के लिए कुछ नहीं किया, गोर्खा जम जाते के लिए जो भी कुछ किया है, वो कॉंग्रेस ने दिया है। तो अभी वह महसुष कर रहा है मधफा गोर्खा जनुजाटी लोग के कॉंग्रेस सही में बीजेपी हम लोगों को पुद्धू बनाया है, उ środलू बनाया हम लोगों को कुछ नहीं दिया है, और जो भी दिया है वो कॉंग्रेस पार्टी को दिया है, तो इसलिए इस बर हम लोग का पूरा गोर्खा जन्वजाते के उपर पूरा भरोसा है और आशा भी है कि कॉंग्रेस के तरफ वोड करेंगे और कॉंग्रेस को अश्रिबात करेंगे. देखा जा रहा है कि कुछ दिनों से लगातार दल बदल का कारेक्राम चल रहा है, काफी सारे कॉंग्रेस के नेता, कॉंग्रेस के पंचायत मेंबर भी दूसरे दल में जा रहा हैं, तो कितना फर्क पड़ेगा? देखे जो दल बदल कर रहा है, वो जिसने वोट किया उसको लेके नहीं जा रहा है, वो खुद अकले जा रहा है, तो पब्लिक मेंडेट जो है, वो कॉंग्रेस के साथ है, क्योंकि वोट कॉंग्रेस को देखके किया था वो लोगों ने, ये पस्चिम मंगल में हम लोग 40 सा से पौर में नहीं है, फिर भी अगर आम आदमी कॉंग्रेस के लिए वोट करता है, मतलब कॉंग्रेस के उपर विश्पास भरोसा करके, कॉंग्रेस का जो सीम्बल है, उसको देखके वोट किया, तो वो आदमी, वो पंचाथ मेंबर अगर दूसरे पार्टी में जाता है, उ जितना इसको आसानी से ले रहा है, उतना आसानी एलेक्शन नहीं होने वाला है, शांतुनो देवनत वर्किंपेसंट अल्पूद ओडिस्टिक कंग्रेस कमेटी.